Hello guys, welcome back to my YouTube channel. साथियों, इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि upstox में बाई करने के बाद एक साथ आप Target और Stop Loss दोनों लगा सकते हैं और कैसे लगा सकते हैं पूरी लाइव में हम लोग देखेंगे और लाइव आपको हम लगा करके दिखाएंगे। Target एंड Stop Loss दोनों एक साथ आप यहाँ पे लगा सकते हैं। सो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको स्टॉक या ऑप्शन में जहाँ भी आप ट्रेड करते हैं आप उसको बाई करना है, ठीक है। एंड बाई करने के बाद आपको नीचे दिख रहा होगा, यहाँ पे देखेंगे तो पोर्टफोलियो का ऑप्शन है, पोर्टफोलियो में जाएंगे। जैसे पोर्टफोलियो में जाएंगे तो आपका अगर आप बाइंग कर चुके होंगे तो इस प्रकार से जो भी आपका लॉस पीएनएल में चल रहा होगा ये चीज़ आपको यहाँ पे दिखेगा, या जो भी प्रॉफिट आपका चल रहा होगा ये चीज़ें यहाँ पे आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो ये गेल का है, ओके, ये गेल का हमने इसे बाई किए हुए हैं, टोटल बारह क्वान्टिटी हम बाई किए हुए हैं, ठीक है। तो ये बारह क्वान्टिटी हम बाई किए हुए हैं। तो अभी ये फ़िलहाल इसका जो प्राइस चल रहा है वो दो सौ चार रुपये पैंसठ पैसे चल रहा है, जबकि हमने इसे बाई किया है दो सौ पाँच रुपये, ठीक है। दो सौ पाँच रुपये हमने इसे बाई किया है। तो चलो हम इसको लग रहा है कि इसे हम Stop Loss लगा देते हैं। अगर हम इसके Stop Loss दो सौ तीन का लगाते हैं तो दो पॉइंट का मेरा Stop Loss हो जाएगा और कम से कम मिनिमम दो पॉइंट का हम Target भी रखेंगे, ठीक है। दो पॉइंट का Stop Loss एंड दो पॉइंट का Target, तो दो सौ तीन का हम इसे Stop Loss लगाएंगे एंड दो सौ आठ का हम इसे Target लगाएंगे। तो दो सौ तीन ये नीचे आ जाएगा तो ऑटोमेटिक एग्जिट हो जाएगा, या तो, तो फिर ये दो सौ आठ चला जाएगा तो ऑटोमेटिक मेरा एग्जिट हो जाएगा। सो इसके लिए क्या करना होगा कि ये आप यहाँ पे देखेंगे सबसे नीचे नीचे कॉर्नर में आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, और ट्रेलिंग Stop Loss के जस्ट बगल में exit with GTT, okay. So exit with GTT को हमें क्लिक करना है, ठीक है। आप यहाँ पे देख लीजिए एक बार फिर से, exit with GTT, exit with GTT को हमें टच करना है। जैसे टच करेंगे तो आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब इसमें हमें दो चीज़ें का ध्यान रखना है। अब हमें ये जो क्वांटिटी है पूरी क्वांटिटी को हम ले लेते हैं, Stop Loss एंड Target हम दोनों ले लेते हैं। तो Stop Loss हम यहाँ पे डाल देते हैं, मान लिया जाए Stop Loss दो सौ तीन का है, ठीक है। चलिए Stop Loss दो सौ तीन का हो गया एंड Target हम यहाँ पे डाल देते हैं दो सौ बीस का डाल देते हैं, चलो ठीक रहेगा, दो सौ बीस का डाल देते हैं, क्योंकि ट्रेलिंग Stop Loss भी हम यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं। तो ट्रेलिंग Stop Loss हम डाल देते हैं टोटल एक रुपये का, ठीक है। तो एक रुपये का यहाँ पे अपना ट्रेलिंग Stop Loss है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब एक रुपये का ट्रेलिंग Stop Loss का मतलब क्या होता है आप समझना कि ये अगर किसी भी कारणवश अभी ये दो सौ पाँच पे ट्रेड कर रहा है, दो सौ पाँच क्रॉस दो सौ छः के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो दो सौ छः से ये जैसे दो सौ सात जाएगा तो मेरा Stop Loss जो है ऑटोमेटिक एक एक रुपया ऑटोमेटिक बढ़ते हुए जाएगा और जहाँ पे होगा वहाँ पे ऑटोमेटिक ये एग्जिट हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, रिव्यू सेल ऑर्डर पे टच करेंगे और यहाँ पे ऑर्डर कंफर्म करेंगे और यहाँ पे मेरा देखिएगा लग चुका है सब कुछ। अब ये हमें दिखेगा कहाँ, तो ऑर्डर में जाएंगे, ओके।
आप यहाँ पे क्या करेंगे, पोर्टफोलियो में आएंगे एंड इसके बाद ऑर्डर में जाएंगे। ऑर्डर में जाएंगे तो यहाँ पे देखिएगा रेगुलर ऑर्डर में एक लगा हुआ है, ये जो मेरा बाइंग है वो है। अब जीटीटी में जाएंगे तो यहाँ पे दिख रहा है मेरा, अब देखिए यहाँ पे क्या क्या चीज़ें, बारह क्वांटिटी मेरा लग चुका हुआ है। अभी फ़िलहाल ये दो रुपये के आसपास पॉजिटिव में चल रहा है, ठीक है। एंड ये मेरा जो है शेड्यूल है, यहाँ पे सारा कुछ क्लियर है कि ट्रेलिंग Stop Loss दो सौ तीन से दो सौ तीन मेरा Stop Loss है, वहाँ से ट्रेलिंग Stop Loss एक रुपये के ऊपर ट्रेलिंग करते हुए चला जाएगा एंड मेरा Target दो सौ बीस रुपये तक का है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लगा करके इसे छोड़ देते हैं। अब ये क्या करेगा, या तो मुझे मेरा Stop Loss मिल जाएगा या तो मुझे मेरा Target मिल जाएगा। तो जो भी मुझे मिलेगा मैं अपना लेकर के यहाँ से निकल जाऊँगा। ऑटोमेटिक हमें कुछ नहीं करना है, हम आराम से देखते रहेंगे। ये ऑटोमेटिक मार्केट जब ऊपर जाएगा तो ऑटोमेटिक मेरा ट्रेल करते हुए इस।